तो वो results हम आज इंशालला देखेंगे सबसे पहला result और वो यह है कि जब मर्द और और औरते साथ में किसी भी environment में जब औरते अपनी खुपसूरती को जाहिर कर रही हैं अपनी beauty को display कर रही हैं तो यह जो attraction है उस attraction से result क्या आएगा result यह होगा या तो consent के साथ कुछ चीज़ें step by step आगे बढ़ेगी पहले बातों से मजाख होने लगा मजाख के साथ थोड़ा गूमना शुरू हो गया गूमने के साथ हाथों में हाथ मिला करके कुछ बाते होनी शुरू हो गई बातों से मिलने से आगे बढ़ते बढ़ते बढ communication, zina, ये stage तक बात पहुँच जाती है, affairs, relations, outside marriage, extramarital affairs, वहां तक बात पहुचती है, और वो जो बात पहुचती है, उसके बहुत सारे खतरनात अंजान होते हैं, हमने discussion polygamy के time पर किया था, लेकिन क्योंकि मैं समझता हूँ कि शायद हमारे कुछ viewers इस program के जो देख रहे हो, वो उस time पर अगर ना हो, तो मैं बहुत ही मुक्तसर में recap करता हूँ, पहला problem ये है, कि जब ये relations कायम होते हैं, consent के साथ, दोनों तरफ राजी है, consent के साथ जब होते हैं, और डियरल ही होते हैं, जैसे कि आव वेस्टरन कंट्रीज में देख सकते हैं, जैसे मिसाल के तौर पर, UK में 47.5% of the population आज शादी से बाहर पैदा हो रही है, अमेरिका में 41% of the population शादी से बाहर पैदा हो रही है, हम देखते हैं, फ्रांस में 55% of the population शादी से बाहर पैदा हो रही है, कई European countries की यही हकीकत है, एक बहुत बड़ी उनकी population शादी से बाहर पैदा हो रही है, तो यह यह एक्स्ट्रामेरिटल रिलेशन्स जो होते हैं, उसका result ही होता है, तो pregnant कौन होने वाला है, pregnant वो मर्त तो नहीं होने वाला है, वो आदमी तो नहीं होने वाला है, pregnant तो वो औरत ही होने वाली है, उसके बाद abortions बहुत सारे होते हैं, जो abortions होते हैं, जो अमेरिका में 21% pregnancies abortion में खतम हो जाती हैं, उसमें से 85% unmarried औरते होती हैं, तो abortion के जरी किसे गुजरना होगा, औरत के गुजरना होगा, कोई कहेंगे कि अगर protection या पिल्स वगएरा, तो पिल्स के सारे सारे जो established proven side effects है, वो कौन बरदाश करेगा, वो मर्त को नहीं बरदाश करेगा, वो औरत बरदाश करेगी, उसे abortion से गुजरना पड़ता है, उसका trauma उसे गुजरना पड़ेगा, और मान लीजिए, जैसे कि मिसाल के तौर पर बच्चा पैदा होता है, और जैसे कि अमेरिका के ने कितनी बड़ी population, यह वेस्टरन कंट्री की मिसाल इसले दी जाती है, कुछ लोग कहते हैं, बार बार अमेरिका, अमेरिका आप क्यों कर रहे हैं, इसके fact यह है कि यहां और सारी ये country's में जो model है, जो ideal है, जिससे बिल्कुल तमना कहा जाता है, कि ऐसा बन जाए, बलकि यहां का culture बिल्कुल different है, वो उसी तरफ बढ़ आया और बढ़ाने की कोशिश की जाती है, कई बार ऐसा होता है कि कोई चीज़ माश्चरे और सुसाइटी में बुरी समझी जाती है, पहले स्क्रीन पे लाया जाता है, स्क्रीन पे लाकर प्रोग्राम्स के जरिए, फिल्मों के जरिए, इसकी एक सोशिल एक्सेप्टेंस क्रीएट की जाती है, उसके अंदर जो शॉक वैल्यू है, उसे ख़तम कर दिया जाता है, उसके बाद में सोसाइटी में वो जब दिखेगा तो इतना प्राब्लम नहीं होगा, प्राब्लम नहीं होगा, प्राब्लम नहीं होगा, बच्चों की अप्रिंगिंग भी कर रही है, क्योंके बाप तो छोड़की जा चुका है, बच्चों को संभाल रही है, बच्चों के अखराजाद संभाल रही है, फिजांचिल एक्सपेंस संभाल रही है, उनका इमोशनल, उनने साइक्लोजिकल, उनने फिजिकल, हर एतुबार से वो माँ बाप का भी रोल प्ले कर रही है और उन सब की जिम्मेदारी संभाल रही है क्योंकि बाप तो जा चुका है तो हम यह कह रहे हैं कि यह चीज शुरू कहां से हुई थी और खता कहा हुई है आउट ओफ हाउस की जिम्मेदारी भी उसे ही अदा करने तो हम देख रहे हैं कि वाट इस दर रिजाल्टी चुरू कहां से हुआ यह जो बच्चे पैदा हो गए जो वो माँ हैं संभाल रही है जो तीन करोर तीस प्लाग घर ऐसे हैं और वो सारे बच्चे जो बच्चों को पता नहीं कि उनके वालिद कौन है या पता हो भी तो लीगली क्लिम नहीं कर सकते हैं या वो बच्चे जिन्हें विरासत में कोई हख नहीं मिलने वाला तो इतने सारे बच्चे डिप्राइव हो गए हैं अपने फादर की नहीं है रिटन से और सारे वो जो स्टोशल स्टिग्मा के साथ जीना पड़ता है जो हम देखते हैं और बच्चों के साइकलोजिकल डेवलाप्मेंट उनके performance उनकी growth के अंदर भी problem है और वो औरतों का जो advantage उठाएगा कोई तो कब तक उठाएगा वो औरते आगर कहें कि हाँ आज ये हैं आज फ़लाँ वो हो गया इसके बाद उसके साथ relation है उसके बाद live in relationship उनके साथ हो गई तो हम कहते हैं कब तक लोग इंट्रस्टे होंगे उस औरत में तब तक इंट्रस्टे होंगे जब तक वो beautiful है जब तक वो young है एक बार बुडी हो गई एक बार उसकी beauty जाने लगी जो बच्छों के पैदा होने के बाद कई बार और उतों की जाने लगती हैं उसका अंजाम यहां जा रहा है कि यह सारी ओरतों के उपर एक बहुत बड़ा जुल्म हो रहा है बहुत बड़ा इंजस्टिस हो रहा है वो सारे बच्चे जो पैदा हो रहे हैं उनको बहुत बड़ा इंजस्टिस हो रहा है जो आज वो खुद रियलाइस कर रहे हैं जो खंडे में वो जाकर गिरकर आज बाहर निकलने के तालिब से सोच रहे हैं वो खंडे में जाकर एंटर होना चाहते हैं और ये एक हमारी mental slavery है ये हमारी mental slavery है जो शायद हम British दोने, British occupation से तो आजाद हो गए है लेकिन ये mental slavery से हमका बात जाद होगी एक सोचने की बात है जैसा मुझे लगा कि आप कुछ जादा जजबाती हो गए इस टॉपिक को लेकर के जजबाती होने वाली बात ही है अगर हम देखें वो सारी औरतें human beings हैं हमारे जैसे इंसान हैं उसके सारे बच्चे हमारे जैसे इंसान हैं और जो वहाँ पर हो रहा है जब इंडिया में बात आएगी तो यहां तो figures ऐसे भी population माशा आला है तो यहां पर figures और ज़्यादा सिवियर होने वाले हैं आले हैं यहां के बातें unmanageable होने वाले हैं और हम यह देखते हैं कि यह सारी चीज़े कोई दूप कर रहा है चाहरो ऋस सारे human rights वाले, जो human rights के बाते करते हैं उनको ये क्यों नहीं दिखाए दिता है कि इतनी सारी औरतें, इतनी सारे बच्चे ये डिप्राइव हो रहे हैं, ये बाप के प्यार से डिप्राइव हो रहे हैं, वो सारे जिंदगी की खुशियों से डिप्राइव हो रहे हैं, जो चेस्टिटी में है और जो ये सारे सिस्ट में जाकर वो खुद इतने सारे प्रॉब्लम से में अपने आपको आने वाली पीडियों को दाल रहें और डबल ड्यूटी एक और बहुत सारे प्रॉब्लम